सो हे गाइस आज हम सीखने जा रहे हैं कि हम अपने डेस्कटॉप या google की DOWNLOAD SPEED कैसे बढ़ाएँ। तो उसके लिए मेरे पे सॉल्यूशन है। उसके लिए आपको क्या करना है, वो भी सिर्फ फोर स्टेप्स में। आप फोर स्टेप्स में google की DOWNLOAD SPEED बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सर्च बार पे जाना है और सर्च करना है C H R O M E colon double slash और फ्लैग्स। तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। इस पे वार्निंग भी दिया हुआ है, अगर आप, आप ये पढ़ लेना अगर कुछ हो तो। तो अब सेकंड स्टेप क्या है, आपको यहाँ सर्च करना है ज़ीरो कॉपी रास्टराइजर। ये देखिए सेकंड नंबर पे आप ज़ीरो सर्च करेंगे, सेकंड नंबर पे ज़ीरो कॉपी रास्टराइजर आ जाएगा। आपको इसको एनेबल करना है और फिर ये रीलॉन्च करने को बोलेगा, इसको आप रीलॉन्च कर लेना, वापस वही इंटरफेस खुल जाएगा। अब क्या करना है सेकंड स्टेप, अब आपको क्या करना है, मतलब मैंने ये पहले से एनेबल कर रखा है पैरेलल डाउनलोडिंग। आप यहाँ सर्च करेंगे पैरेलल डाउनलोडिंग, आपको पैरेलल डाउनलोडिंग भी एनेबल कर लेना है। देखिए इस पे लिखा है enable parallel downloading to accelerate download speed, ये दो आपको एनेबल करने हैं। अब मैं एक और तीसरा बता रहा हूँ, तीसरा एंड आखिरी स्टेप, आपको ये एनेबल करेंगे, आपकी डाउनलोड दस गुना फास्ट हो जाएगी। आपको क्या करना है, सर्च करना है experimental Q U I C protocol. देखिए ये आ गया, इसको भी आपको एनेबल कर देना है और रीलॉन्च करना है। अब मैं आपको गारंटी के साथ बता रहा हूँ, अब आपकी speed अगर 300 के बी पी एस है, आपकी 900 या 2 एम बी तक चली जाएगी, 900 के बी पी एस या 2 एम बी तक चली जाएगी। आप ये करिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि ये सच में हुआ कि नहीं। तो चलिए आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले किसी ट्यूटोरियल के साथ। Bye bye.